Good morning and welcome to PW only IAS. स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs के हमारे आज के इस सेशन में। आज 14 अक्टूबर 2023 है, तो चलिए अपने इस सेशन में आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले स्टीव जॉब्स का एक बहुत ही प्यारा सा कोटेशन यहाँ पर है। If you are working on something that you really care about, you don't have to be pushed, the vision pulls you. अगर आप किसी ऐसी चीज़ पे काम कर रहे हैं जिसकी आप सच में परवाह करते हैं तो आपको पुश करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि वो विजन आपको खुद ब खुद अपनी ओर खींचेगा। And that is the motivation that you really seek for. अगर आप यूपीएससी के प्रिपरेशन में सच में इस लिहाज से लगे हुए हैं जिसकी आपको सच में परवाह है, तो आपको किसी मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि वो जो विजन है कि आपको यूपीएससी करना है वो आपको हर दिन खुद ब खुद खींचता फिरेगा। तो हमें कई सारे आर्टिकल्स डिस्कस करने हैं, लेकिन उसके पहले चलते हैं, देखते हैं हेडलाइंस में क्या है। The Hindu में यहाँ पे फ्रंट पेज पर है कि इसराइल ने पैलेस्टीनियन से कहा कि वो नदन गाजा छोड़ दें। इसका क्या कारण हो सकता है? कारण ये है कि बहुत लंबे समय से एयर स्ट्राइक्स कर रहा है इसराइल गाजा के नदन पार्ट में। अब पॉसिबिलिटी ये है कि वो लैंड रूट से अटैक करने वाले हैं और वो चाहते हैं कि जो वहाँ पे कॉमनर्स हैं वो ना हो। तो लगभग एक मिलियन पॉपुलेशन को ये कहा जा रहा है कि वो नदन गाजा छोड़कर चले जाएं। यूनाइटेड नेशंस ने कहा कि अगर इतनी बड़ी पॉपुलेशन को किसी एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए कहा जाएगा तो ये बहुत बड़ी बात होगी और ऐसा ना किया जाए। खैर, ऐसा लगता तो नहीं है, लेकिन इसराइल अटैक करेगा लैंड रूट से, क्योंकि वो बिल्कुल कमिटेड हैं कि वो हमास को ख़त्म करेंगे। एट the same time यहाँ पर आपको एक न्यूज़ मिलती है कि जो गुड्स का एक्सपोर्ट है वो लगातार सात बार इन आठ महीनों में डिप किया है और पिछले साल के कंपैरिजन में मोर देन टू परसेंट ये इस साल कम रहा है। तो हमारा जो गुड्स का एक्सपोर्ट है वो 2.6% तक डिप किया है, कम रहा है। और भी बहुत सारा डेटा यहाँ पर दिया गया है, इतना मिनट डिटेल का डेटा तो हमारे काम नहीं आता है, फिर भी ये ओवरऑल बात है कि गुड्स का एक्सपोर्ट लगातार कम रहा है। बिल्कुल इंडियन एक्सप्रेस में आप जाएंगे तो एक वही बात यहाँ पे कही गई है कि गाजा में पैनिक है क्योंकि इसराइल ने एक मिलियन लोगों को नॉर्थ इवैक्यूएट करने के लिए कहा है because ground assault बिल्कुल नज़दीक है। यहाँ पर देखिए, ये जो पूरा हिस्सा है ना गाजा का, वो यहाँ से अटैक करने वाले हैं और कहा जा रहा है एक मिलियन पॉपुलेशन को कि आप साउथ की ओर शिफ्ट कर जाओ गाजा में, क्योंकि नॉर्थ का ये हिस्सा अटैक में होगा। अब देखते हैं कि क्या होता है आगे, आगे की अपडेट्स में समझ में आएगा। चलिए अपने सेशन में आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर जो पहला आर्टिकल है वो ग्लोबल हंगर इंडेक्स के बारे में है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स को इंडिया ने बहुत ही फॉल्सिफाइड बताया है और ये कहा है कि इस इंडेक्स के जरिए इंडिया की इमेज को ख़राब करने की कोशिश की जा रही है, because 125 कंट्रीज में इंडिया को 111 रैंक किया गया है। ये सच में बहुत ज़्यादा कम है। अगर आप देखो तो सिंपल सी बात है, जो रैंकिंग इंडिया को दी गई है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब है विद the perspective कि पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, इन कंट्रीज़ की रैंकिंग भी इंडिया से ज़्यादा अच्छी है। एट द सेम टाइम ये भी बताया जा रहा है कि 2015 के बाद इंडिया के हंगर में कोई इंप्रूवमेंट आया ही नहीं है और हंगर की प्रॉब्लम लगातार बनी हुई है। अब ये थोड़ा मुश्किल सा लगता है क्योंकि इंडिया ने लगभग हर पैरामीटर्स पे इंप्रूव किया है इवन आफ्टर 2015, उसके पहले भी इंप्रूवमेंट सन 2000 के बाद से ही इंडिया ने लगातार इंप्रूव किया ही है। और उसके बाद अगर ये कहा जाए कि नहीं 15 के बाद इंप्रूवमेंट नहीं हुआ तो थोड़ा सा पचता नहीं है ये। देखो मामला क्या है कि इंडिया को जो स्कोर दिया गया है that is 28.7 और इस लिहाज से उन्होंने इंडिया को सीरियस कैटेगरी में डाल दिया है हंगर की सीवियरिटी में। अगर आप इसे देखना चाहते हो तो आप इस ग्राफ को देखो, आपको बढ़िया तरीके से समझ में आएगा। यहाँ पे ये एक्चुअली में रैंक करते हैं 1 से 100 के बीच में या सिंपली 0 से 100 के बीच में। अगर रैंक जो है वो 0 है तो ये मान लिया जाता है कि हंगर 0 है और 100 का मतलब है कि लोगों के पास बिल्कुल खाने को नहीं है। और यहाँ पे अगर 0 से 10 के बीच में रैंक किया जाता है तो फिर ठीक है, हंगर लो है, कम है। अगर 9 से या सिंपली 10 से 20 के बीच में अगर रैंक किया गया तो मतलब जो मामला है वो मॉडरेट है। लेकिन अगर 20 से 35 के बीच में रैंक किया गया तो मतलब मामला जो है वो सीरियस है। तो इंडिया कहाँ लाई करता है? इंडिया ये 20 से 35 के बीच के गैप में लाई करता है, मतलब इंडिया में हंगर के मामले को सीरियस बताया जा रहा है। और इस लिहाज से अगर आप देखो तो इंडिया इस कैटेगरी में लाई करता है जहां पर कुछ सब सहारन कंट्रीज आती हैं। अब ये चीज़ थोड़ा सा कम पचती है, लेकिन यही रैंकिंग दी गई है ग्लोबल हंगर इंडेक्स में। इंडिया ने 2000 से 2015 के बीच में काफ़ी अच्छा प्रोग्रेस किया, लेकिन केवल 0.5 पॉइंट का प्रोग्रेस हमें पिछले 8 सालों में बताया जा रहा है अंडर दिस इंडेक्स. इंडिया की परफॉर्मेंस ग्लोबल ट्रेंड को भी रिफ्लेक्ट करती है, जहां पर जो जीएचआई स्कोर है वो 18.3 बताया गया है ग्लोबल लेवल पे। मतलब ग्लोबल लेवल पे तो चलो फिर भी जो दुनिया का हंगर का लेवल है वो मॉडरेट है और इंडिया को तो सीरियस कैटेगरी में फिर भी रखा गया है। नाउ यहाँ पर देखिए ग्लोबली जो अननरिश्ड लोग हैं उनकी परसेंटेज 2017 के बाद से बढ़ी है, जहां 7.5% हुआ करते थे वो 9.2% हो गए, मतलब कि 735 मिलियन लोग इससे अफेक्टेड हैं। 2030 का जो ग्लोबल जीएचआई स्कोर है वो 18.3% बताया गया है। ग्लोबल हंगर सिचुएशन इस डेटा के अकॉर्डिंग खराब हो रही है। साउथ एशिया, साउथ जो अफ्रीका का सदर्न पार्ट है, सहारा, वहां पर highest level of hunger record किया जा रहा है। जो जीएचआई स्कोर है 27 के अराउंड है, जो दिखाता है कि बहुत ही सीरियस हंगर सिचुएशन है। वेस्ट एशिया और North Africa third largest hunger level यहाँ पर रिकॉर्ड करते हैं, जहाँ पे 11.9 का है, मतलब यहाँ पर मॉडरेट लेवल फिर भी मेंटेन किया गया है। तो ये तो आपने देखा कि जो बताया जा रहा है वो काफ़ी सीरियस है। अब इस सीरियसनेस के बाद इंडिया ने इस पूरे इंडेक्स को ऑब्जेक्ट किया है। इंडियन गवर्नमेंट ने ये बोला कि बहुत ही फ्लॉड मेथडोलॉजी है जिसका इस्तेमाल किया जाता है। Ministry of women and child development ने क्वेश्चन किया और कहा कि जो हंगर को मेजर करने का तरीका है वो बहुत ही फ्लॉड है और इसीलिए ये ट्रू पोजीशन को पोर्ट्रे नहीं करता। और जो ऑब्जेक्शंस हैं उसमें ये भी कहा गया है कि जो चाइल्ड के वेस्टिंग की प्रेवलेंस है उसका जो डेटा है उसे तो महज टेलीफोन करके कुछ 3000 लोगों से अंडर नरिशमेंट का डेटा कलेक्ट किया जाता है। आप टेलीफोनिक सर्वे के जरिए 3000 लोगों से डेटा कलेक्ट करके 140 करोड़ की आबादी की कंट्री को सर्वे नहीं कर सकते। इसके अलावा कुछ और भी फ्लॉज हैं, मैं उसके बारे में भी बात करूंगा। उसके पहले आप ये जान लीजिए कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स है क्या। ये जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स है ये एक पीयर रिव्यूड रिपोर्ट है जिसे पूरी दुनिया में एनुअल बेसिस पे तैयार किया जाता है। दो ऑर्गेनाइजेशन इसमें काम करते हैं, एक है कंसर्न वर्ल्ड वाइड और दूसरा है वेल्थ हंगर हेल्प। तो वेल्थ हंगर हेल्प ये ऑर्गेनाइजेशन है और कंसर्न वर्ल्ड वाइड है, ये दोनों मिलकर इसको निकालते हैं। जीएचआई एक ऐसा टूल है जो ये कॉम्प्रिहेंसिवली मेजर करने की कोशिश करता है कि ग्लोबल लेवल पे हंगर की सिचुएशन क्या है, नेशनल लेवल पे क्या है और उसके मल्टीपल डायमेंशंस कैसे वर्क कर रहे हैं। जीरो से हंड्रेड पॉइंट के बीच में इवेल्युएशन होता है। जीरो का मतलब जीरो हंगर, हंड्रेड का मतलब लोगों के पास बिल्कुल खाने को नहीं है। अब यहाँ पर देखिए जो भी कंट्री है उसका जो जीएचआई स्कोर है वो चार पैरामीटर्स पे क्रिएट किया जाता है and that is U triple C. U triple C में पहला जो है that is under nourishment. Under nourishment का मतलब ये है कि जो कैलोरी इंटेक किसी एक पॉपुलेशन में लोगों को चाहिए वो उन्हें नहीं मिल रहा है। चाइल्ड स्टंटिंग का मतलब ये है कि बच्चे की एज के हिसाब से हाइट नहीं है। चाइल्ड वेस्टिंग का मतलब ये है कि हाइट के हिसाब से बच्चे का वेट नहीं है। चाइल्ड मोर्टेलिटी का मतलब ये है कि एक हज़ार में कितने बच्चे पाँच साल की उम्र के पहले ही अपनी जान गंवा देते हैं। अब यहाँ पर इस पूरे पैरामीटर को आप देखो तो आपको समझ में आएगा कि क्या इसका सच में हंगर से लिंक है, जैसा कि मिनिस्ट्री ऑफ चाइल्ड डेवलपमेंट का यहाँ पर कहना है। आप खुद भी ये इवेलुएट कर सकते हो। अंडर नरिशमेंट जो है वो तो चलो एक बात समझ में आती है, इसको वन थर्ड वेटेज दिया गया है। अब यहाँ पे चाइल्ड स्टंटिंग को वन सिक्स, चाइल्ड वेस्टिंग को वन सिक्स और चाइल्ड मोर्टेलिटी को वन थर्ड वेट दिया गया है। अब पहली बात तो आप हंगर की बात कर रहे हो और जब आप हंगर की बात कर रहे हो तो पूरे पैरामीटर में जो पूरा वेटेज है वो टू थर्ड वेटेज बच्चों को दिया गया है, चिल्ड्रन को। मतलब ये सारा इवैल्यूएशन बच्चों में किया जा रहा है। तो आप बच्चों को इवैल्यूएट करके इंडिया की पूरी पॉपुलेशन के हंगर को कैसे इवैल्यूएट कर रहे हो, पहली प्रॉब्लम तो यहाँ यही है।
दूसरी प्रॉब्लम ये है कि चाइल्ड स्टंटिंग, चाइल्ड वेस्टिंग या पाँच साल के पहले किसी बच्चे का मर जाना, ये सिर्फ इस बात पर निर्भर नहीं करता कि बच्चा हंगर से प्रॉब्लम में है, मतलब hunger can not be the only reason, बल्कि कोई बीमारी, सैनिटेशन का लेवल, आसपास का एनवायरनमेंट, कई सारे फैक्टर्स होते हैं जो ये बताते हैं कि कोई बच्चा एक्चुअली में सर्वाइव कर पाएगा कि नहीं। तो आप टू थर्ड वेटेज बच्चों को देकर फिर अंडर नरिशमेंट का डेटा आप टेलीफोन करके तीन हज़ार लोगों से कलेक्ट कर ले रहे हो। इसके अलावा केवल एकमात्र कारण हंगर को मान लेना बच्चों की मौत के लिए, ये कई सारे क्वेश्चंस रेज किए जाते हैं इस पूरे इंडेक्स के ऊपर कि ये कितना रिलायबल है अपने इवैल्यूएशन में और डेटा कलेक्शन में। तो ये सारे कंसर्न्स रेज किए जाते हैं एंड you can evaluate कि क्या ये हंगर इंडेक्स सच में इंडिया के हंगर की सिचुएशन को पोर्ट्रे कर रहा है। एट द सेम टाइम हमारा जो एनएसएसओ का डेटा है उनके साथ इनका डेटा मैच नहीं करता, मतलब जो सर्वे बहुत अच्छी तरीके से इंडिया में करके डेटा कलेक्ट किया जा रहा है, इनका डेटा उससे बहुत डिफर कर रहा है। तो ये कई सारे कंसर्न्स रेज किए जाते हैं इस पूरे हंगर इंडेक्स के ऊपर। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा next article anti defection law के बारे में है। सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला कि ये जो एंटी डिफेक्शन प्रोसीडिंग है उसे चैरिट की तरह ट्रीट नहीं किया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र की असेंबली के स्पीकर को फटकार लगाई। उन्होंने कहा कि एंटी डिफेक्शन की जो प्रोसीडिंग चलनी है चीफ मिनिस्टर और बाकी के एमएलएज के खिलाफ, जो कि शिंदे जी का जो पूरा खेमा है उसके अगेंस्ट में एंटी डिफेक्शन के चार्जेस पोर्ट्रे किए गए हैं, लेकिन एक साल का लगभग समय बीत चुका है और यहाँ पर किसी भी तरीके की कोई सुनवाई नहीं की गई है। तो क्या ये एक चैरिट नाटक है जहां पर वो खुशी से डिफाई कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शन जो कि कई बार दिए जा चुके हैं कि आप जल्दी से इस पूरी प्रोसीडिंग को क्लियर करो। हमें पता है कि लगभग एक साल पहले एक फ्रिक्शन देखने को मिला था। एकनाथ शिंदे जी जो हैं वो जो गवर्नमेंट थी उससे अलग हो गए थे। जो शिवसेना है उनके पास 55 सीट्स हुआ करती थी असेंबली में और वो लगभग 40 मेंबर्स के साथ अलग हो गए थे। यहां पर अगर आप टू थर्ड लोगों के साथ किसी पार्टी से अलग हो जाएं तो एंटी डिफेक्शन लॉ के चार्जेस नहीं लगाए जा सकते और इसके लिए उन्हें केवल सैंतीस मेंबर्स की ज़रूरत थी और वो 40 के साथ गए हैं। इस लिहाज से एंटी डिफेक्शन लॉ इस पर्सपेक्टिव से तो नहीं लग सकता, लेकिन जो अपोजिशन है उसका ये कहना है कि पार्टी छोड़ने से पहले ही उन्होंने पार्टी व्हिप को डिफाई किया था। पार्टी में एक व्हिप होता है जिसके डायरेक्शंस को सभी मेंबर्स को फॉलो करना होता है। अगर व्हिप के डायरेक्शन फॉलो नहीं किए गए तो एंटी डिफेक्शन लॉ इन्वाइट किया जाता है। तो व्हिप की बातों को फॉलो ना करने के आधार पर एंटी डिफेक्शन लगाने की बात की जा रही है। खैर, जो एंटी डिफेक्शन लॉ है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के टेंथ शेड्यूल में है और इसके लिए फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट किया गया था 1985 में, क्योंकि 1967 में एक केस आ गया था जिसको आप लोग पॉपुलरली आया राम गया राम के नाम से जानते हो, जहां पे गया लाल नाम के एक लेजिस्लेटर थे जिन्होंने विद इन आवर्स दो बार पार्टीज को चेंज कर दिया था और विद इन पंद्रह दिन उन्होंने तीन बार पार्टी को बदला था। तब ये सोचा गया कि इस तरीके से तो बात नहीं बन पाएगी, हमें ऐसे लोगों को रोकना होगा। तो कोई भी पर्सन अगर अपनी पोजीशन को छोड़ता है आफ्टर इलेक्ट होने के बाद, तो फिर उसकी जो सीट है उसे खत्म मान लिया जाता है। सिंपल सा मामला ये है कि आप एमपी या एमएलए बन गए और उसके बाद आपने उस पार्टी को छोड़ दिया जिस पार्टी के टिकट पे आप एमपी या एमएलए बने, तो जैसे ही आप पार्टी छोड़ोगे आपका टिकट भी खत्म हो जाएगा, यानी कि आपकी जो सीट है एमपी या एमएलए की वो भी खत्म हो जाएगी। तो एंटी डिफेक्शन लॉ जो है ये इंश्योर करता है कि लोग वायलेट ना करें अपनी पार्टी लॉयल्टी को, और कुछ सर्टेन चीज़ों को तो ज़रूर से फॉलो किया जाना चाहिए। ये पार्लियामेंट और स्टेट असेंबलीज दोनों में ही एप्लीकेबल होता है। डिफेक्शन क्या हो सकता है? अगर आपने चुने जाने के बाद अपनी पार्टी मेंबरशिप को वॉलंटरली छोड़ दिया, या अगर आपने वोट या एब्सटेन किया जो पार्टी विप है उसके अगेंस्ट में, पॉलिटिकल पार्टी कुछ और कह रही है, पार्टी विप में एक विप मेंबर होता है जो बताता है करना क्या है, तो अगर आपने पार्टी विप की बात को डिफाई किया तब भी आप निशाने पर होंगे। अगर कोई इंडिपेंडेंटली इलेक्टेड मेंबर बाद में पार्टी ज्वाइन कर ले तो उसकी भी पोजीशन खत्म हो जाती है। अगर नॉमिनेटेड मेंबर किसी भी पार्टी को छह महीनों के बाद ज्वाइन करे, उसके पास छह महीने का मौका होता है, ज्वाइन करना है तो कर लो, छह महीने के बाद ज्वाइन करोगे तो मामला खत्म है। क्वालिफिकेशन या डिस्क्वालिफिकेशन का पूरा मामला स्पीकर या फिर चेयरमैन हाउस के डिसाइड करते हैं। सभी प्रोसीडिंग्स इस बारे में डिस्क्वालिफिकेशन की वो बिल्कुल वैसे ही काम करती हैं जैसे कि इस समय जो पार्लियामेंट है वो इस तरीके से काम करता है जैसे वो एक इलेक्टोरल ट्रिब्यूनल हो, तो सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे इंटरवीन कर सकता है और उनको डायरेक्ट भी कर सकता है। अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने देखिए कुछ बातें कही थी कि एंटी डिफेक्शन के मामले सही तरीके से सेटल डाउन किए जाएं। जैसे ये कहा गया कि तीन महीने का आप एक आउटर लिमिट रखो कि विद इन थ्री मंथ पूरे मामले निपटाए जाएंगे। ये भी रिकमेंड किया गया कि बजाय इसके कि ये मामला स्पीकर निपटाएं, हमें एक परमानेंट ट्रिब्यूनल बना देना चाहिए जिसमें आप या तो सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज को रख लो या हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को रख लो, वो ये मामले सुन लिया करें, क्योंकि स्पीकर पॉलिटिकली इन्फ्लुएंस होकर कई बार मामले देखते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी एम्फेसिस दिया कि एंटी डिफेक्शन लॉ की प्योरिटी को हमें मेंटेन करना होगा। और सुप्रीम कोर्ट ने ऐसी बात मणिपुर के जो कांग्रेस हैं एमएलए टी श्याम कुमार, उनके केस के आने के बाद किया था 2017 में, जब उन्होंने अपनी पार्टी को छोड़कर बीजेपी ज्वाइन किया और उनके खिलाफ एंटी डिफेक्शन के जो चार्जेस लगाए गए उन पर सुनवाई ही नहीं की गई स्पीकर के द्वारा। तो ऐसे मामले ना होने पाए इसलिए ये बात कही जा रही थी। कई सारी प्लीज आई श्याम के डिस्क्वालिफिकेशन को लेकर 2017 की बात है, लेकिन चार हफ्तों तक स्पीकर ने कई बार बोला कि आ, मतलब सुप्रीम कोर्ट ने कई बार स्पीकर को बोला कि आप विद इन फोर वीक ये पूरा मामला निपटाओ, लेकिन उन्होंने इस मामले को निपटाया नहीं। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने अपनी नाराजगी जताई थी कि एंटी डिफेक्शन लॉ में प्योरिटी होनी चाहिए। तो ये तो बातें हमने यहाँ पे देखी। नाउ हमारा अगला आर्टिकल कथकली फेस्टिवल के बारे में है।
भासुराम भास्यति, ये इस पूरे फेस्टिवल का नाम है। इसके जरिए जो कथकली है उसमें जो बहुत ही छोटे-छोटे एक्सप्रेशंस और नैरेटिव्स होते हैं उन्हें दिखाया गया। इसी रेफरेंस में कथकली न्यूज़ में आया। कथकली केरला का एक ट्रेडिशनल डांस ड्रामा है और हमारे क्लासिकल डांस में से एक है। सेवनटीन्थ सेंचुरी में ये इंडिया में ओरिजिनेट होता है। प्राइमरली यहाँ पे रामायण या महाभारत की स्टोरीज को डांस के फॉर्म में दिखाया जाता है। इस पूरे डांस फॉर्म की खास बात है कि इसमें बहुत ही एलाबोरेटेड मेकअप होता है, जिसे आप इस इमेज में भी देख पा रहे हो, और बहुत ही एक्सप्रेसिव तरीके से स्टोरीज को पोर्ट्रे किया जाता है। जो डांसर्स होते हैं वो खुद को एक्सप्रेस करते हैं कोडिफाइड हाथ की मुद्रा, हस्त मुद्रा या फेशियल एक्सप्रेशंस के जरिए, और ऐसा करते वक्त जो पद्म है यानी कि वर्सेस हैं उनको गाया जाता है। यहाँ पर देखो कई तरीके के एक्सप्रेशंस इस इमेज में भी दिखाए गए हैं। मेकअप जो होता है उसके बेसिस पे कैरेक्टर्स को डिवाइड कर दिया जाता है। हीरो, विलन्स और फीमेल, उन्हें अलग-अलग मेकअप में पोर्ट्रे किया जाता है। वोकल, परक्यूशन इंस्ट्रूमेंट मतलब ऐसे इंस्ट्रूमेंट जिनको पीट कर जो म्यूजिक है उसको ओरिजिनेट किया जाता है, और कई तरीके के इंस्ट्रूमेंट इसमें इस्तेमाल होते हैं। कथकली की ट्रेनिंग में सालों लग जाते हैं। कथकली का जो परफॉर्मेंस है वो ब्रॉडली सात्विक, राजशिकंद, तमशिका ऐसे इसमें डिवाइड किया जाता है। ठीक है, तो ये तो कुछ फंडामेंटल बातें इसके बारे में हो गई। हमारा जो अगला आर्टिकल है वो क्लाइमेट काउंटडाउन क्लॉक के बारे में है। जो 50 साइंटिस्ट हैं उन्होंने अभी हाल ही में ये कहा कि वो एक ईयरली रिपोर्ट तैयार करेंगे और बताएंगे कि एक्चुअली में क्लाइमेट चेंज की सिचुएशन क्या है और इससे जो नॉलेज गैप है उसे हम पूरा कर पाएंगे। क्लाइमेट टॉक्स में थोड़ी ज़्यादा और सीरियसनेस आएगी और जो ग्लोबल वार्मिंग का काउंटडाउन क्लॉक है ये हमें मदद करेगा कि दुनिया भर के लीडर्स और ऑर्डिनरी लोग क्लाइमेट चेंज को लेकर और ज़्यादा सीरियस हो जाएं। क्या मतलब है इस क्लाइमेट क्लॉक डाउन का या काउंटडाउन क्लॉक का? इसका मतलब ये है, जैसे कि हमारा टारगेट ये है कि हम ग्लोबल क्लाइमेट को 1.5 डिग्री से ज़्यादा नहीं बढ़ने देंगे। वैसे तो टारगेट 2 डिग्री के ऊपर नहीं ले जाने का है, लेकिन 1.5 डिग्री से नीचे हमें इसे रखना है। तो अभी टेम्परेचर कितना पहुंच गया और कितने टाइम में हम 1.5 डिग्री पे पहुंच जाएंगे, ये बात लोगों को पता होनी चाहिए ना। जैसे अभी ये कहा जा रहा है कि राइट now हमारा जो ग्लोबल टेम्परेचर है वो 1.26 पहुंच गया है, मतलब जो ग्लोबल टेम्परेचर है वो 1.26 डिग्री पे पहुंच गया है, डिग्री कहेंगे परसेंटेज नहीं, और हमें इसे 1.5 डिग्री के नीचे ही रखना है। तो हम कितने टाइम में यहाँ पहुंच जाएंगे, इस बात की जानकारी हमें एक घड़ी देती रहेगी। तो आप बिल्कुल तैयार रहेंगे कि 12 बजेगा तो हम 1.5 डिग्री रीच कर जाएंगे और इसके बाद जो क्लाइमेट सीवियरिटी है वो बढ़ने लग जाएगी। अमेजॉन के जंगलों में और उसके आसपास के रीजन में नदियों का सूख जाना और लोगों का वहाँ खाने की परेशानी को फेस करना क्लाइमेट चेंज को दर्शाता है।
तो देखिए, ये उस समय आया जब यूएन क्लाइमेट निगोशिएशन दुबई में होने वाले हैं, नवंबर 30 से स्टार्ट होंगे। उसके पहले ही जो आईपीसीसी है उसने भी इंडोर्स किया इस काउंटडाउन क्लॉक को। आईपीसीसी देखिए क्लाइमेट चेंज का डेटा वैसे तो 5 से 7 साल पे देता रहता है, लेकिन 5 से 7 साल पर जो इनका डेटा आता है वो बड़ा अनइवन तरीके से आता है। भाई 5 से 7 साल पे आप बताओगे कि क्या चल रहा है, लोगों को पता कैसे चलेगा? पॉलिसी मेकिंग के लिए तो हमें हर साल ज़रूरत पड़ती है। जो नई सीरीज है उसमें एनुअल अपडेट आएगी और ये एक काउंटडाउन की तरह काम करेगा। फर्स्ट रिपोर्ट इस सीरीज की अभी जून में पब्लिश की गई थी और हर साल ये जब रिपोर्ट आएगी तो ये बताती रहेगी कि क्या सिचुएशन है। 2022 में जैसे ग्लोबल टेम्परेचर 1.26 डिग्री सेल्सियस पहुंच गया है और ये पिछले एक दशक में यानी कि 2013 से 22 के बीच में 0.2 डिग्री बढ़ा है। हमें इसे रोकना होगा, नहीं तो बहुत ही जल्दी हम 1.5 डिग्री को मीट कर लेंगे और उसके बाद सिचुएशन और ज़्यादा खराब हो जाएगी। स्टडी में ये बताया गया कि जो क्लाइमेट इंफॉर्मेशन है वो और ज़्यादा एक्सेसिबल हो सभी पब्लिक के लिए ऑनलाइन ऑफलाइन मोड में, और जो इनिशिएटिव है ये एग्जिस्टिंग स्टडीज़ को और ज़्यादा कंपनसेट करेगा जो उसमें कमियां हैं जो आईपीसीसी से आती रहती हैं। आईपीसीसी के जो चेयर हैं उन्होंने स्पेशल रिपोर्ट्स को ये बोला कि ठीक है, ये रिसोर्स कंस्ट्रेंट की वजह से अक्सर वो नहीं करता, कर पाते थे, लेकिन ये अच्छी बात होगी कि ये जो रिपोर्ट्स हैं वो आएंगी। हालांकि क्रिटिसिज्म इस बात पर होता है कि क्या ये रिपोर्ट कॉम्प्रिहेंसिव होगी और सभी चीज़ों को इंक्लूड करेगी। आईपीसीसी की बात करें तो यूनाइटेड नेशंस की बॉडी है, क्लाइमेट चेंज के ऊपर काम करती है। 1988 में इसको वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूएमओ और यूनाइटेड नेशंस एनवायरमेंटल प्रोग्राम इन दोनों ने मिलकर बनाया था। सभी जो मेंबर्स हैं डब्ल्यूएमओ और यूएनईपी के, वो आईपीसीसी की मेंबरशिप अवेल कर सकते हैं और United Nations framework convention on climate change को सपोर्ट करते हैं। हमारा जो अगला आर्टिकल है वो सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व के बारे में है। यहाँ पर एक्चुअली में हम एक ट्रांसलोकेटेड एलिफेंट को खोज रहे हैं जो कि बार-बार ऐसे एरिया में चला जा रहा है जहाँ पर लोग रहते हैं। अब देखो, इससे मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट बढ़ जाता है और कई बार लोग नाराज़ होकर जानवरों को मार भी देते हैं। लेकिन वो जानवर बेचारे करते क्या हैं, जब उनको जंगल में खाना नहीं मिलता तो फिर वो जंगलों के बाहर जाना शुरू कर देते हैं, या फिर कई बार उनको जो आसपास के लोग होते हैं उनको थोड़ा ज़्यादा प्यार भी आ जाता है तो वो वहाँ पहुँच जाते हैं, फिर लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है। सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व जो है वो आपको ईस्टर्न और वेस्टर्न घाट के जंक्शन पे मिलेगा तमिलनाडु में। जैसे यहाँ पर ईस्टर्न घाट है, यहाँ पे वेस्टर्न घाट है, तो इसी लोकेशन में आपको मिलता है। यहीं पर देखिए जो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व है और यहाँ पर फंडामेंटली आपको सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व मिलेगा। मुदुमलाई टाइगर रिजर्व और बंदीपुर टाइगर रिजर्व, इसकी लोकेशन आप मैप में देखो तो ये जो है ये मुदुमलाई है, ये बंदीपुर है, ठीक है, ये एक्चुअली में मुदुमलाई है और ये जो दिख रहा है ये बंदीपुर है। तो यहीं पर आपको सत्यमंगलम भी मिलता है। तो सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व बिल्कुल इसके पास में ही है।
इन टाइगर रिजर्व्स के साथ मिलकर जो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व बनता है वो बिगेस्ट पॉपुलेशन रखता है पूरी दुनिया में टाइगर्स की, लगभग 280 टाइगर्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। वेजिटेशन की बात करें तो यहाँ पे आपको ड्राई थॉर्न फॉरेस्ट मिलेगा, मिक्स्ड डेसिडुअस फॉरेस्ट मिलेंगे, सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट मिलेगा और रिपेरियन फॉरेस्ट मिलेंगे। फौना में तो देखो कई सारे जानवर यहाँ मिलते हैं, कितने जानवर गिनते फिरोगे? Elephant, tiger, panther, sloth bear, gaur, black buck, spotted deer, wild boar, black naped hare, common langur, ये कई सारे जानवर आपको इधर मिलेंगे। जानवर ही जानवर है, जाओ देखो घूमो, ठीक है। चलो अगला आर्टिकल जो है वो सागर मैत्री प्रोग्राम के बारे में है। आईएनएस सागर ध्वनि एक ओशोग्राफिक, ओशनोग्राफिक रिसर्च वेसल है जो naval physical and oceanographic laboratory, ये लेबोरेटरी एक्चुअली में डीआरडीओ की लेबोरेटरी है, उनकी तरफ से निकला है। दो महीने समंदर में घूमेगा, ग्यारह अक्टूबर को ये निकल गया था, दो महीने घूमेगा और बताएगा कि हमें डेटा देगा समंदर के बारे में। अब ये जो इनिशिएटिव है डीआरडीओ का, ये हमारे प्राइम मिनिस्टर के एक इनिशिएटिव के पार्ट के तौर पे जा रहा है, दैट इज सागर। सागर का फुल फॉर्म है security and growth for all in the region. इसके जरिए हम क्लोजर कोऑपरेशन प्रमोट करने की कोशिश करते हैं हर सोशियो इकोनॉमिक एस्पेक्ट से, साइंटिफिक इंटरेक्शन के लिए जो भी इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन की कंट्रीज हैं उनके साथ। डीआरडीओ का जो मैत्री प्रोग्राम है that is marine and allied interdisciplinary training and research initiative, ये फोकस करता है लॉन्ग टर्म कोलैबोरेशन के ऊपर आईओआर कंट्रीज से। आईएनएस सागर ध्वनि एक्चुअली में आईएनएस किस्ना के रूट को फॉलो करेगा। आईएनएस किस्ना कभी उन्नीस सौ बासठ से पैंसठ के बीच में गया था रिसर्च करने के लिए। लॉन्ग टर्म साइंटिफिक पार्टनरशिप की कोशिश की जाएगी इसमें Oman, Maldives, Sri Lanka, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia और म्यांमार के साथ, ताकि हम इनके साथ मिलकर ओशनिक रिसर्च बढ़िया से कर सकें। यहाँ पर इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन को 1997 में फाउंड किया गया था ताकि पूरे रीजन में इंडियन ओशन के हम लोग बढ़िया तरीके से कोलैबोरेशन कर सकें। यहाँ पर इंडिया है, ठीक है ना। जो एसोसिएशन है उसकी पार्टनरशिप 23 मेंबर्स की है और 11 डायलॉग पार्टनर्स हैं। Further Australia, Bangladesh, Comoros, France, India, Indonesia, Iran, Kenya, Madagascar, Malaysia, Maldives, Mauritius, Mozambique, Oman, Seychelles, Singapore, Somalia, South Africa, Sri Lanka, Tanzania, Thailand, UAE, Yemen, ये सारे जो इंडियन ओशन के आसपास देश हैं वो इसका पार्ट हैं। इसका जो सेक्रेटेरिएट है वो मॉरिशस में है। तो ये सारी बातें तो हमने इस सागर मैत्री प्रोग्राम के बारे में, आईओआरए के बारे में डिस्कस की। ना प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देखते हैं। जो कल क्वेश्चंस मैंने देखे थे, आप लोगों ने देखे थे, उनको हम उसका जो आंसर है वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, जिसे आपको ज्वाइन कर लेना है। अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी, देखो इंडेक्स वगैरह पे यूपीएससी क्वेश्चन पूछती है, 2012 का है, 12 का क्वेश्चन है। Oxford poverty and human development initiative, जो यूएनडीपी के सपोर्ट से आता है वो क्या कवर करता है? एजुकेशन, हेल्थ, एसेट और सर्विसेज में deprivation, purchasing power parity national level पे क्या है, और बजट डेफिसिट और जीडीपी ग्रोथ क्या है नेशनल लेवल पे, इसमें से क्या कवर किया जाता है under multi dimensional poverty index, आपको बताना है। हमारा दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर है कि भारत में जो overall index of industrial production है उसके जो इंडाइसेस हैं एट कोर इंडस्ट्रीज के, उनका कंबाइंड वेटेज 37.90% है। इनमें से क्या इन एट कोर इंडस्ट्रीज का पार्ट है? Cement, fertiliser, natural gas, refinery product और टेक्सटाइल। आपको बताना है अपना जवाब। तो इन दोनों क्वेश्चंस का जवाब I will expect कि आप बताओगे कमेंट बॉक्स में, और इसका जवाब मैं आपको कल सही सही बताऊंगा टेलीग्राम चैनल में, जिसको आप ज्वाइन कर लोगे, और कल के आंसर्स मैं टेलीग्राम चैनल में अभी पुट कर दूंगा, आप उसे देख लीजिएगा। तो आज का सेशन यहाँ पे खत्म होता है। होप करते हैं कि ये सेशन आपको बढ़िया लगा। मिलेंगे कल के सेशन में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।